आपने मांग संख्या इकतालीस एवं अट्ठाईस पर बोलने का मौका दिया, इसके लिए धन्यवाद। माननीय सभापति महोदय जी, बांसवाड़ा जिला संपूर्ण जनजातीय क्षेत्र है एवं वहाँ पर मजदूरों को सौ दिन का प्रत्येक जॉब कार्डधारी को रोजगार नहीं दिया जाता है। इस कारण से मजदूरों को गुजरात पलायन करना पड़ता है और उसको रोकने के लिए प्रत्येक व्यक्ति को सौ दिन का रोजगार देना बहुत आवश्यक है। इसके मापदंड भी तय होने चाहिए एवं सरकार ने मजदूरों की मजदूरी दो सौ छत्तीस रुपया जो निर्धारित कर रखी है, परंतु टीएसपी क्षेत्र में मात्र मजदूरों को सौ रुपया, एक सौ बीस रुपया मासिक दिया जाता है। माननीय सभापति महोदय जी, मेरा आपसे निवेदन है कि इस राशि को बढ़ा करके मजदूरों की मजदूरी प्रतिदिन पाँच सौ रुपया, मेट की सात सौ रुपया और कारीगर की हज़ार रुपया बढ़ाना आवश्यक है। माननीय सभापति महोदय जी, मेरा आपके माध्यम से निवेदन है कि मजदूरी, मजदूरों की मजदूरी बढ़ाई जाए और उसके साथ साथ मजदूरों के अलावा मेट कारीगर का जो भुगतान जो सामग्री मद से किया जाता है और उसके अंदर ये स्थिति है कि सामग्री मद का एक डेढ़ साल में भुगतान होता है, कारीगर और लेबर को उसका डेढ़ साल तक वो अपना रोक नहीं सकता है। तो ये नरेगा योजना के अंतर्गत अलग से ऐसा एक बनाया जाए कि कारीगर और लेबर मेट का भुगतान सामग्री से हटा करके इनको समय पर मिले ताकि वो अपने घर का गुजारा कर सके। माननीय सभापति महोदय जी, मेरा आपके माध्यम से निवेदन है कि केंद्र सरकार में मोदी जी ने व्यक्तिगत लाभ योजना के तहत प्रत्येक व्यक्ति जनजाति एसटी परिवार को तीन लाख तक की व्यक्तिगत योजना देने की घोषणा कर रखी है और सामान्य और ओबीसी में बीपीएल परिवार को तीन लाख तक का व्यक्तिगत लाभ योजना लाभ देने की योजना है, जिसके तहत प्रत्येक परिवार को लाभ दिया जाना होता है। जैसे कूप निर्माण है, पशु शेड है, कृषि कार्य है, बागवानी कार्य है, समतलीकरण है, ऐसे कार्य जो होने हैं, ये कार्य टीएसपी क्षेत्र के अंदर व्यक्तिगत लाभ योजना का एक भी कार्य स्वीकृत नहीं किया जाता है। मैं आपके माध्यम से मंत्री महोदय जी से निवेदन करूंगा कि टीएसपी क्षेत्र के अंतर्गत अधिक से अधिक व्यक्तिगत लाभ योजना के कार्य करवाया जाए एवं हमारा, हमारा जो गुजरात जो नज़दीक बॉर्डर पड़ता है, यहाँ के जो मजदूर गुजरात पलायन करते हैं उस पलायन को रोका जाए। इसके साथ साथ मनरेगा योजना के अंदर कार्य करते हुए अगर कोई मजदूर की मृत्यु हो जाती है तो मेरा आपसे निवेदन है कि उसको कम से कम दस लाख तक का बीमा दिया जाए, उसको दस लाख तक की का सहयोग मिलना चाहिए। और माननीय सभापति महोदय जी, मेरा आपके माध्यम से निवेदन है कि हमारे पंचायत समिति गढ़ी अरतुणा में E F C S F C के तहत वर्ष 2020-21 और 21-22 में केंद्रीय मद और राज्य मद में सौर ऊर्जा चलित लाइटों का स्वीकृतियाँ जारी करके लगाई गई है, लेकिन वो बैटरी और वो सौर ऊर्जा की जो प्लेट है वो भी वहाँ पर चोरी हो जाती है, नहीं रहती, और इसके अंदर बहुत बड़ा भ्रष्टाचार हुआ है। तो मेरा आपके माध्यम से निवेदन है कि ऐसे कार्य नहीं होने चाहिए जो सरकारी धन का भी दुरुपयोग होता है और आम जनता का भी इसको लाभ नहीं मिलता है। माननीय सभामत सभापति महोदय जी, मेरा आपके माध्यम से निवेदन है कि पंचायत राज विभाग के अंतर्गत निर्वाचित जिला प्रमुख, प्रधान, जिला परिषद सदस्य, पंचायत समिति सदस्य, सरपंच, उप सरपंच, वार्ड पंच, इनका मासिक मानदेय निर्धारित होना चाहिए और उनकी राशि भी बढ़ानी चाहिए एवं विकास कार्य में जो स्वीकृतियाँ जो निकाली जाती है उसमें वो भी एक छोटे मोटे जनप्रतिनिधि उनका भी कोटा निर्धारित होना चाहिए एवं इनको भी पेंशन जैसी सुविधा मिलनी चाहिए। माननीय सभापति महोदय जी, मेरा आपके माध्यम से माननीय मंत्री महोदय जी से, वित्त मंत्री महोदय जी से निवेदन है कि हमारे जो बांसवाड़ा जिले टीएसपी क्षेत्र के अंतर्गत हम पांच विधायक आते हैं और हमारे पांच विधायक का जो विधायक मद है जिससे सामुदायिक विकास के कार्य कराने होते हैं, परंतु हमारा 2018-19 के अंदर विधायक मद का हमें पाँच सौ बासठ पॉइंट पचास लाख रुपया हमें प्राप्त नहीं हुआ है। 2019-20 के अंदर भी पाँच सौ बासठ पॉइंट पचास राशि बाकी है। 2020-21 में भी पाँच सौ पाँच सौ बासठ पॉइंट पचास एक मिनट से बाकी है।
कृपया दो मिनट में समाप्त करें। दो मिनट।
हमारा मेरा आपसे निवेदन है कि हमारे सोलह करोड़ सत्तासी लाख हमारे पांच विधानसभाओं में जो विधायकों को विकास के लिए मिलने चाहिए वो हमें प्राप्त नहीं हुए और अन्य जिलों में भी ये स्थिति है। मेरा आपके माध्यम से मंत्री महोदय जी से निवेदन है कि हमें कम से कम सरकार विधायक जो मद हमें दिया जाना चाहिए वो हमें समय पर उपलब्ध हो ताकि हम क्षेत्र में हमारा विकास हो सके। माननीय सभापति महोदय जी, मेरा आपके माध्यम से निवेदन है कि हमारे जैसे पंचायत समिति गढ़ी में ये गढ़ी, प्रतापपुर, जोलाना, पालोदा ऐसे जो पीएससी बड़ी बड़ी है ट्राइबल बेल्ट के अंदर, वहाँ पर 108 गाड़ियाँ जो हैं वो भी भंगार हो रखी है, लोगों को आने जाने की असुविधा होती है। तो मेरा आपके माध्यम से निवेदन है कि हमें वहाँ पर नई गाड़ियाँ उपलब्ध कराई जाए। और मेरा आपके माध्यम से मंत्री महोदय जी से मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि हमारे पंचायत समिति गढ़ी और अरथूना में विकास अधिकारी नहीं होने की वजह से लोगों के काम नहीं होते हैं और गढ़ी में जो विकास अधिकारी है वो इतने भ्रष्टाचार फैला रखा है कि नरेगा योजना हो चाहे किसी और योजना का भी, अगर अभी मार्च में भुगतान करना है तो पहले ठेकेदारों सरपंचों से राशि एडवांस कमीशन मांग करके वो कार्य को बिल आगे बढ़ाते हैं। इसलिए मेरा आपसे निवेदन है कि उसकी जांच हो, कार्रवाई हो कि इतना बड़ा भ्रष्टाचार, लोगों का पेमेंट नहीं हो रहा है और लोग आज भी परेशान हो रहे हैं। अरतुणा पंचायत समिति के अंदर हमारा विकास अधिकारी एक दिन भी वहाँ पर कोई पद पे नहीं रहता, जिस कारण से वो पूरा ट्राइबल बेल्ट है और वहाँ पर किसी तरह का काम नहीं होता। वहाँ कंप्यूटर ऑपरेटर्स और जो भी कर्मचारी बैठे हैं बिना पैसे लिए किसी तरह का काम नहीं करते हैं, जिससे आम गरीब परेशान हो रहा है।
धन्यवाद माननीय सदस्य, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
माननीय सभापति महोदय, आपने बोलने का मौका दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you. Shri Suresh Thakur.